अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel Evergreen World. I am your host Adeel. आज हम कुछ सीखेंगे excel पे काम करना, excel स्प्रेड शीट्स, कुछ formula लगाना, कुछ परसेंटेज वगैरह लगाना। तो शुरू करते हैं। बिल्कुल बेसिक ट्रेनिंग है ये, तो इसको हम शुरू करते हैं। पहले हम कुछ एक केसेस ले लेते हैं, जैसे serial number one, serial number two, इसको हम पांच केसेस ले लेते हैं। ये एक सीरियल नंबर वन से लेके फाइव तक हो गए। ये एक आईडी हो गई इसकी, ए हो गई, ये B, C, D, E. Let suppose इसको कोई, इसने कोई चीज़ प्रोडक्ट ख़रीदी, लेट सपोज एक हज़ार रुपये की, और उसके बाद इसने दूसरी ली दो हज़ार रुपये की। अब हम अगर इसको ये हो गई एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार तक हम इसको लेके गए। अब मैं चाह रहा हूँ इसमें आ, इसका इसने आगे प्रोडक्ट ये सेल करनी है, लेट सपोज ट्वेंटी परसेंट अपना मार्जिन रख के। तो इसको हम किस तरह कर सकते हैं, ये यहाँ पर कोई भी जब formula लगता है इसमें तो इस इक्वल टू से शुरू होता है। इस इक्वल टू लगाया, इसको क्लिक करा, इसी कॉलम को, ई टू था ये, ई और टू, ई टू हो गया। फिर मैं इसमें प्लस करना चाह रहा हूँ ट्वेंटी परसेंट, तो शिफ्ट प्लस देन उसके बाद ब्रैकेट, और जो था, जो कॉलम नंबर सीरियल नंबर जो था उसी को दोबारा कर्सर यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है, दोबारा मैं इसको क्लिक करूँगा, ये हो जाएगा। अब मुझे इसमें इस वैल्यू के अंदर ट्वेंटी परसेंट ऐड करना है। तो ट्वेंटी परसेंट का मतलब ये है कि जिस तरह ट्वेंटी डिवाइड बाई हंड्रेड करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो हो जाता है। ये हम इसको कैलकुलेटर से भी करके देख लेते हैं। लेट सपोज जिस तरह ट्वेंटी डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो ये ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो इसका फिगर आ रहा है। तो इस यहाँ पर हम किस तरह करेंगे, मल्टीप्लाई यहाँ पर स्टैरिक हो जाता है और डायरेक्ट मैं वैल्यू रख रहा हूँ zero point two zero, bracket close, enter, तो ये आ गया बारह सौ। इसको हम काउंटर चेक भी कर लेते हैं। लेट सपोज जिस तरह ये हज़ार था, हज़ार प्लस ट्वेंटी परसेंट, तो ये हो जाएगा बारह सौ। इसमें अगर मैं इसको कर दूँ हज़ार प्लस ट्वेंटी परसेंट, तो ये बारह सौ आ गया, ट्वेल्व हंड्रेड।
तो ये सिंपल formula लगाया यहाँ पर E two plus bracket E two multiply zero point two bracket close enter करा तो ये बारह सौ आ गया। अब ये पूरी स्प्रेड sheet थी, एक को मैंने एक पर अप्लाई किया। <clears throat> बाकी मैं इसको स्क्रॉल कर दूंगा पांचों केसेस के लिए, तो ये टोटल सबका हो गया। अब मैं ये चाह रहा हूँ कि इसकी टोटल फिगर कितनी हो गई है, इसको नीचे तक कर दूंगा, ऑटो सम करूँगा, ये टोटल नीचे सम अप हो गया। अब उसके बाद देन इसका कर देंगे, ऑटो सम अप करेंगे तो टोटल फिगर इतना आ गया। तो मतलब ये पंद्रह हज़ार का फिगर था, पंद्रह हज़ार में तकरीबन ये अठारह हज़ार, तो तीन हज़ार ट्वेंटी परसेंट ऐड करा तो ट्वेंटी परसेंट ऐड करने के बाद इसमें तीन हज़ार का डिफरेंस आ गया। तो ये तो हमने मल्टीप्लाई करा और प्लस कर दिया इसके अंदर ट्वेंटी परसेंट। अब बिल्कुल सेम एज इसी तरह अगर मैं इसको माइनस करना चाहता हूँ कि माइनस ट्वेंटी परसेंट मैं करता हूँ इसको, तो कुछ भी नहीं, इसमें प्लस के बजाय माइनस कर देंगे। यही शुरू करते हैं हम इस तरह, इज इक्वल टू इसी को अगर मैं ले लेता हूँ तो इसी को करेंगे, साथ में हम माइनस लगा देंगे, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, दोबारा इसी को प्रेस करेंगे और माइन मल्टीप्लाई कर देंगे ज़ीरो पॉइंट टू से, ब्रैकेट क्लोज, तो ये एट हंड्रेड हो गया। इसको स्क्रॉल कर देंगे नीचे तो बारह हज़ार हो गया। वही डिफरेंस पंद्रह हज़ार में से बारह हज़ार निकालेंगे तो तीन हज़ार का माइनस करने में तीन हज़ार का फ़र्क आ रहा है, यहाँ पे तीन हज़ार इंक्रीज हो रहे थे। अब मैं चाहता हूँ कि इन एफ और जी को अगर मैं प्लस कर दूँ, ये हमने परसेंटेज निकाली, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज कर दिया था और ट्वेंटी परसेंट माइनस कर दिया था। अब मैं चाह रहा हूँ कि एफ और जी को दोनों को सम अप कर दूँ, तो सिंपल है, यहाँ पर इज इक्वल टू पहले अगर जी को कर रहे हैं तो जी टू आ गया और प्लस एफ की कॉलम को हमने टू को कर दिया, सिंपल इन दोनों को रखा ऊपर और एंटर मार दिया, तो बारह सौ और प्लस आठ सौ दो हज़ार हो गए। अब यहाँ पर मैं स्क्रॉल कर दूंगा इनको तो इस सब का एडअप आ गया, ये अठारह हज़ार, बारह हज़ार, तीस हज़ार हो गए। इसी तरह हम अगर हम चाहेंगे तो हम अगर इन दोनों में से इसमें से इसको माइनस करना चाह रहे हैं, बड़े में से छोटे फिगर को एच कॉलम में से जी को माइनस करना चाह रहे हैं तो सिंपल है। इसी तरह हर काम इस इक्वल टू से शुरू होगा। पहला फिगर टू थाउजेंड था, माइनस किया हमने इसमें से जी के वाले को, तो इसको कर दिया। दो हज़ार में से आठ सौ को माइनस करा, बारह सौ आ गया, बाकी देन उसके बाद हमने स्क्रॉल कर दिया यहाँ पर। तो ये था formula लगाने का। इसमें इसको हम कहते हैं ये कॉलम्स हैं, ये वर्टिकली जो आ रहे हैं, और ये रॉस हैं जो हॉरिजॉन्टल आ रही हैं, ये सारी रॉस आ रही हैं। तो आई होप आपको ये video पसंद आई होगी। आप इसमें बहुत सारे काम इजीली कर सकते हैं, तो मैनुअली बैठ के कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस पर formula लगा के काम कर सकते हैं।
Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।